आज की कहानी है america से susham bedi की chidiya. सुनिए vaidehi के स्वर में। मम्मी ने पिंजरे का किवाड़ खोल दिया और इंतज़ार करने लगी कि chidiya वापस पिंजरे में लौट आए, लेकिन chidiya लॉन्ग जंप भर कर कभी रसोई की अलमारी की छत पर और यहाँ वहाँ बैठती थी। सहसा उन्हें रीढ़ में झुरझुरी सी महसूस हुई। फरफराते पंखे पर मम्मी को कितनी ही तस्वीरें तिरती सी दिखीं। झालरों वाली फ्रॉक में इठलाती नन्ही गुड़िया, चटक रंगों वाली बिकनी पहने बीच पर गीली रेत में लौटती chidiya. हाँ, यही तो था उसका नाम। घर पर सब प्यार से उसे chidiya बुलाते थे। chidiya की ही तरह तो दाना चुगती थी वह, chidiya की तरह ही तो चहचहाती थी। तब पर नहीं निकले थे उसके कि फुर्र से उड़ सके, बस डाल से डाल फुदका करती थी। हिंदुस्तान छोड़ने से पहले इन डालियों की कमी भी नहीं थी, लगातार एक गोद से दूसरी गोद। मम्मी उसे डॉक्टर बनाना चाहती थी, डैडी वकील। दोनों खुद भी डॉक्टर थे, डैडी कार्डियोलॉजिस्ट और मम्मी रेडियोलॉजिस्ट। न पैसे की कमी थी न प्रोत्साहन की। ढाई साल की उम्र से ही इस अमरीकी शहर की सबसे बढ़िया प्राइवेट नर्सरी स्कूल में प्लास्टिक के अक्षरों और नंबरों को हाथ से महसूसती वह जल्दी ही उन्हें पहचान कर सबको अपनी प्रतिभा से प्रभावित करने लग गई थी। मम्मी जब भी पास होती बस यही सवाल पूछती, स्कूल में क्या हुआ? और स्कूल से लौटने पर बेबी सिटर क्या सिर्फ उसे टेलीविज़न ही तो नहीं दिखाती रही? कुछ फुर्सत होती तो मम्मी कहती, अच्छा वो वाली राइम सुना दो, twinkle twinkle little star. Mummy को खुश करने के लिए chidiya दोहराने लगती तो मम्मी ज़रूर कहती, you will be a star my child. फिर chidiya को जैसे कुछ याद आ जाता और मैं मचल कर कहती, will you go to work tomorrow? Yes I have to. नहीं तो तुम्हारे स्कूल की फ़ीस कौन देगा? I don't want to go to school tomorrow. That is impossible, you have to go to school. No, we go to park. Sunday we go to park. No, today. Chidiya जिद करती, लेकिन अब तो शाम हो गई, अंधेरे में पार्क नहीं जाते। नर्सरी से किंडरगार्टन और फिर फर्स्ट ग्रेड में पहुंच जाती है chidiya. एक दिन, mom do you love most?
मम्मी उसे प्यार से दुलारती है अपनी चिड़िया को। No, that is wrong. Miss Berger says everyone loves himself most. You love yourself most, not me. Mummy अवाक उसे देखती रहती हैं। फिर एक दिन डिपार्टमेंटल स्टोर से बाहर निकलते ही वह पैसे मांगने लगती है। कोई फटेहाल बेघर गरीब इंसान पैसा माँगता है और चिड़िया उसे देना चाहती है। मम्मी ने तब डांट लगा दी थी, सब झूठ मूठ की गरीबी है इस देश में, ड्रग खाकर पड़े रहते हैं और फिर जाने वालों को तंग करते हैं। रहने दे, कुछ नहीं देना इसको। चिड़िया बड़ी हो रही है। Mom, can I help you in the kitchen? नहीं बिटिया, सब कुछ मैं खुद संभाल लूँगी, तू जा पढ़, अपना होमवर्क ख़त्म कर ले, फिर तेरी भरतनाट्यम की भी तो क्लास है आज, उसका अभ्यास भी करना होगा, वरना तेरी टीचर गुस्सा करेगी। एक बार मम्मी बीमार पड़ जाती है, चिड़िया कहती है मैं स्कूल नहीं जाऊंगी, घर पर कौन देखभाल करेगा तुम्हारी। अरे जा जा, मेरे बहाने से स्कूल मिस करने की कोई ज़रूरत नहीं, ऐसी कोई बीमार नहीं कि मेरे लिए तुम पढ़ाई का हर्ज करो। पढ़ना तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बस पढ़ो पढ़ो पढ़ो, इससे हटकर तुम कोई और बात नहीं करती। और क्या, इस देश में सफलता की यही एक कुंजी है। तुमको अपने अमरीकी साथियों से बेहतर ग्रेड्स लाने होंगे, तभी तो तुम बढ़िया हाई स्कूल और फिर आईवी लीग यूनिवर्सिटी में जा सकोगी। एक बार किसी आईवी लीग यूनिवर्सिटी में पहुंच गई तब तो हमेशा के लिए ज़िंदगी बढ़िया हो गई समझो। तरक्की का हर रास्ता खुल जाता है। तुम सह-, सहसा मम्मी की कमर में तीखा दर्द उठा और वे बोलते बोलते रुक गईं। चिड़िया ने मम्मी के चेहरे पर उभरती दर्द की छाप देखी, पर वह रुकी नहीं, उसे स्कूल पहुंचना था। उस दिन चिड़िया एक टेलीफोन नंबर रट रही थी। मम्मी ने हैरान होकर पूछा। वह पूरी कहानी सुनाने लगी। मॉम, लिंडा की मॉम और डैड ने उसको इतना मारा कि वो मर ही गई। उसके मॉम डैड को पुलिस पकड़ कर ले गई। मिस जॉनसन कहती हैं कि ये telephone number child abuse help का है। अगर तुम्हारे मॉम या डैड तुमको मारें तो इस नंबर पर फ़ोन कर देना, फिर उनको भी पुलिस पकड़ कर ले जाएगी। मम्मी की आंखों में अजीब दहशत छा गई थी। चिड़िया मुस्कुराकर कहती जा रही थी, अब तुम मुझ पर गुस्सा करोगी ना तो मैं भी तुम पुलिस को फ़ोन कर दूंगी। मॉम, लिंडा अब कभी स्कूल नहीं आएगी। जब मर जाते हैं तो फिर स्कूल नहीं जाते। मम्मी को लगा था उनके हाथ से कुछ बहुत कीमती फिसले जा रहा है, बहुत चाहकर भी जिसे पकड़े रखना नामुमकिन हो रहा है। कुछ घर से बाहर भी है जिस पर उनका अपना कोई बस नहीं। क्या ये समाज उनको भी कोई धमकी दे रहा है?
खैर, पढ़ते पढ़ते चिड़िया शहर के नामी हाई स्कूल में भी पहुंच गई। बड़ी मुश्किल से दाखिला मिला है इस स्कूल में। हज़ारों परीक्षा लेते हैं, लेकिन दाखिला दो तीन सौ को ही मिलता है। प्रतियोगिता से प्रताड़ित उन सैकड़ों छात्रों के बीच चिड़िया कुछ फिसलने लगी। छमाही रिपोर्ट कार्ड मिला तो मम्मी सख्ती किसी हालत में थी। यह बायोलॉजी में तुम्हें सी कैसे मिला? I think the teacher is not like me. Mummy उसके टीचर से मिली थी। बायोलॉजी की क्लास सुबह साढ़े आठ बजे होती थी। टीचर ने मम्मी से कहा था, लगता है आपकी बेटी को पूरी नींद नहीं मिलती। मेरी क्लास में कुछ सुस्त और सोई सोई सी दिखती है। मम्मी शाम होते ही चिड़िया के पीछे पड़ जाती, टाइम वेस्ट मत कर, जल्दी सोना है, तुझे तो हम डॉक्टर बनाना चाहते हैं, बायोलॉजी में पिछड़ गई तो काम कैसे चलेगा। पर मम्मी मैं जल्दी नहीं सो सकती, इंग्लिश टीचर के लिए आज एक किताब पढ़कर बुक रिपोर्ट लिखनी है। मम्मी को समझ नहीं आता क्या करे क्या कहे। बायोलॉजी में नंबर दोबारा कमाए तो मम्मी के हाथ पैर ठंडे पड़ गए थे। फिर चिड़िया से सलाह करके एक झूठ गढ़कर टीचर को बताया था कि टेस्ट वाले दिन चिड़िया बीमार थी, डर के मारे टेस्ट कर दिया था, क्या आप दोबारा ले सकती हैं? डैड के प्रोत्साहन पर चिड़िया ने स्कूल की स्पीच टीम में भी हिस्सा लिया है। वकील के लिए पब्लिक स्पीकिंग बहुत ज़रूरी होती है ना। आज शाम चिड़िया को कल सुबह होने वाले गणित के इम्तहान की तैयारी करनी है। दोपहर के स्पीच टूर्नामेंट के लिए स्पीच को रट्टा लगाना है। रात एक बजे तक चिड़िया जगी रही। सुबह बायोलॉजी के पहले घंटे में वह फिर नींद के झटके ले रही थी। शाम को डैड ने पूछा था कि स्पीच कैसी रही, तो चिड़िया पुरस्कार न जीत पाने के अपराध भाव को एक उदासीनता से ढककर बोली, I did not win. Why? यूं डैड ने विस्तार जानने के लिए ऐसा पूछा था, पर चिड़िया को अपराध भाव आक्रमण का आकार ले बैठा। भड़क कर बोली, well you can't win every time. चिड़िया को शांत करने के लिए डैड पूछ बैठे, तुम्हारी स्पीच का टॉपिक क्या था? I don't want to repeat, you can read it yourself. लिखित भाषा की कॉपी चिड़िया ने डैड को पकड़ा दी। डैड ने शीर्षक पढ़ा, टीनेज सुसाइड्स, यानी किशोर आत्महत्याएं। पहला पैराग्राफ इस तरह था कि इस देश में हर साल करीब दस हज़ार टीनेजर्स आत्महत्या के शिकार होते हैं, जिसकी वजह ड्रग, इनसिक्योरिटी, डिप्रेशन और अकेलापन के साथ साथ खासकर आवासियों के बीच इसकी वजह किशोरों पर उनके माँ बाप द्वारा बढ़ता हुआ दबाव है। आवासी माँ बाप अपनी सारी ख्वाहिशें और अधूरे सपनों को अपनी औलाद द्वारा पूरा करवाने के लिए इन किशोरों को बदहवास घोड़ों की तरह चाबुक मार मार कर चलवाए रखना चाहते हैं, जिसका परिणाम बहुत भीषण होता है। भौचक भाव से डैड ने बार बार वे पंक्तियाँ पढ़ी। उनको विश्वास ही नहीं हो रहा था कि जो वे पढ़ रहे हैं, कुछ घंटे पहले उनकी बेटी एक भाषण में कह चुकी है। सहसा वे जोर से फटकारने लगे, यह सब क्या बकवास लिखी है? अब की चिड़िया शांत रही। बकवास नहीं डैड, यूं भी इस स्पीच के तथ्य एक जाने माने शोधकर्ता के हैं। स्कूल में यूं सबको स्पीच पसंद आई थी। सहसा डैड एकदम चुप हो गए। थोड़ी देर बाद पता नहीं क्या सोचते सोचते बोले, क्या तुझको ऐसा लगता है कि हम तुझ पर प्रेशर डाल रहे हैं? कभी कभी, पर यह मेरे अपने बारे में तो नहीं, यह तो खैर अब से मैं तुझे कुछ नहीं कहूँगा। लेकिन मम्मी को डैड के इस रुख पर गुस्सा आ गया था। रहने दो, तुम तो फालतू में घबरा जाते हो। हम ऐसे तो डॉक्टर नहीं बन गए, दिन रात पढ़ते थे, घर के काम भी कराते थे, इससे तो मैं कुछ कराती ही नहीं। कम से कम पढ़कर अपने आप में कुछ बन जाना जो उसका फ़र्ज है। हम अपने फ़ायदे की बात थोड़ा ही करते हैं। देखो भरतनाट्यम भी छूट गया इसका, किसी भी काम के लिए वक्त नहीं तो वक्त है किस लिए? ज़्यादा ही दिमाग बिगाड़ देते हैं यहाँ बच्चों का। माँ बाप ना हुए मानो दुश्मन हो बच्चों के। फालतू में माँ बाप में भी गिल्ट। मन ही मन मम्मी भी डर गई थी, जैसे उन्हें कोई धमकी दे रहा हो, लेकिन भूमिकाओं में अदला बदली हो रही थी। मम्मी डैडी कुछ भी चिड़िया का नापसंद करते तो वह भड़क जाते। Calm down, calm down, I will do at my own pace. बड़ी तेज़ी से मम्मी डैडी उसकी ज़िंदगी में फालतू और बेकार की चीज़ होते जा रहे थे। उसे मम्मी डैडी की बातें, उनके अनुभव अपने संदर्भ में एकदम इररेलेवेंट लगने लगे। उनमें एक और जीवन शैली और संस्कृति की बू थी, जिसे अपने लिए बहुत पिछड़ा और हानिप्रद भी समझने लग गई थी। मम्मी डैडी के खिलाफ बोलते हुए उनकी आवाज़ में एक मसीहापन होता, जैसे कि दुनिया भर में माँ बाप के खिलाफ आंदोलन में वह किशोरों का नेतृत्व कर रही हो। उसे विश्वास हो गया था कि उसके अपने और ज़्यादातर माँ बाप बातें प्रजातंत्र की करते हैं, पर होते तानाशाह हैं। चिड़िया आईवी लीग तो नहीं, पर एक अच्छे कॉलेज में दाखिला पा गई थी। होड़ यहाँ भी कम नहीं थी।
उधर अब चिड़िया के पर भी तो निकलने लगे थे। वह उड़ना चाहती थी, घरौंदे से बाहर खुली हवा पर तैरना चाहती थी। एक सहपाठी उसे अपनी ओर खींच रहा था, हवाओं पर साथ साथ तैरने का आमंत्रण। उसने सहपाठी से कहा, मम्मी को मेरी लड़कों से दोस्ती पसंद नहीं। सहपाठी बोला, मम्मी को बतलाने की ज़रूरत ही क्या है? लेकिन मम्मी को यूं मैं सब कुछ। उसने बात काट कर पूछा, कितने साल की हो? अठारह। तो तुम वयस्क हो, अब मम्मी की जेल से रिहा हो जाओ। लेकिन वह अभी भी घबरा रही थी। सहपाठी बोला, किसकी ज़िंदगी है यह? मेरी? तो मम्मी ने जीना है इसे या तुमने? घर पर चिड़िया ने मम्मी से कहा, मैं बोर्डिंग में रहना चाहती हूँ। क्यों? इंडिपेंडेंटली रहूँगी। अभी से ऐसी बात, पढ़ाई ख़त्म कर ले, फिर शादी के बाद तो हमसे अलग रहना ही है। लेकिन घर पर पढ़ाई ठीक से नहीं होती। यहाँ घर पर भला तुझे कौन डिस्टर्ब करता है? क्या तुम समझ पाओगी कि अकेले रहने की भी एक ज़रूरत होती है, कि माँ बाप के साथ रहकर बच्चे का पूरा विकास नहीं होता? तुम्हारा ज़माना, तुम्हारा देश बहुत अलग था। क्या तुम्हें भरोसा नहीं होता कि मेरी दुनिया तुमसे बहुत अलग हो सकती है? मम्मी नहीं मानी। चिड़िया और मम्मी में आए दिन किचकिच होती। चिड़िया की सहन शक्ति खत्म हो रही थी। I don't understand, I am an adult now. तुम लोग मुझे मनमर्जी से क्यों नहीं रहने देते? जब खुद कमाने लगोगी तो रह लेना मनमर्जी से। कुछ ज़्यादा ही पर निकल आए हैं तेरे। मेरे कॉलेज की फ़ीस देती हो, मुझे खाने पहनने को देती हो, इतना ही रौब है ना तुम्हारा? इसके लिए तुम मुझे गुलाम बनाकर नहीं रख सकती। मम्मी को जैसे लकवा मार गया हो। कैसे कह गई तू ये सब? बस यही नाता है तेरा हमारा, बस इसीलिए टिकी है तू यहाँ कि और कोई तेरे कॉलेज की फ़ीस नहीं भरेगा। हमारा प्यार, हमारी कद्र, हमारे साथ रहना अब गुलामी लगती है तुझे। अचानक चिड़िया डर गई। ये तो पतंगड़ बन गया। मम्मी को नाराज करके वह जाएगी कहाँ? अभी उसके परों में उड़ने की पूरी ताकत कहाँ है? Sorry mom, I did not mean to hurt you, I love you. और मम्मी के जिगर में फिर से वात्सल्य की दरिया बह निकली। देख बिटिया, हम जो कहते हैं तेरे भले के लिए ही। पहले पढ़ लिख कर अपने पैरों पर खड़ी हो जा, फिर बस मॉम, हो गया ना भाषण शुरू। जब भी मैं तुमको I love you कहती हूँ, तुम इतनी इंस्पायर्ड हो जाती हो कि बस कभी न रुकने वाली स्पीच रेंज शुरू हो जाती है। चल चल, मजाक ज़्यादा ही करना सीख गई है, मम्मी बनावटी गुस्से से कहती हैं। और उस शाम चिड़िया के लिए खास पकवान बनते हैं। उसका पॉकेट अलाउंस बढ़ा दिया जाता है और मम्मी उसे नई ड्रेस खरीदवाने के लिए ब्लूमिंग डेल्स ले जाती हैं। चिड़िया ने जब सारा किस्सा अपने सहपाठी से कहा तो वह बोला, तुम्हारी मम्मी बहुत लोनली और इनसिक्योर है, तुमको खोने से डरती है, इसी से तुम्हें तरह तरह की रिश्वत देकर पास रखना चाहती है। तुम्हारा मतलब? देखो, माँ बाप का भी अपना स्वार्थ होता है, वे अपना पोजीशन खोना नहीं चाहते, इसलिए हर तरीके से बच्चों, एडल्ट बच्चों को भी कब्जे में रखने की कोशिश रहती है उनकी। अभी यह आसान भी है क्योंकि तुम उन पर पूरी तरह से डिपेंडेंट हो। चिड़िया आत्मदया से भर उठी। कैसी एग्जिस्टेंस है हमारी कि अपने सर्वाइवल तक के लिए दूसरों का मुंह जोना पड़ता है। मेरा उस घर में कतई मन नहीं लगता, पर कहीं और रहने का ठिकाना भी तो नहीं। पता नहीं कब छुटकारा होगा। हम दोनों अगर नौकरी कर लें तो कोई छोटी सी जगह किराए पर लेकर साथ रह सकते हैं और पढ़ाई पढ़ाई साथ साथ चलती रहेगी। और चिड़िया अपने घरौंदे से उड़कर आ गई। एक छोटी सी नौकरी कर ली। डॉक्टर वकील बनने के सपने तो यूं भी उसने नहीं, उसके मॉम डैड ने देखे थे। खुद वह कुछ ऐसा करना चाहती थी जिससे एकदम मशहूर हो जाए, पर अभी उसके दिमाग में साफ नहीं था कि क्या करने से वह फटाफट नाम और शोहरत पा सकती है। कभी कभी वह फिल्म बनाने की सोचती, पर अभी न पैसा था, न ट्रेनिंग, न स्पष्ट विचार या विषय, लेकिन महत्वाकांक्षा थी और दम था। भीतर एक अकुलाहट सी बनी रहती। उसका सहपाठी सादा जिंदगी जीने में विश्वास रखता था, एकदम मिनिमलिस्ट, कम से कम चीज़ों के साथ गुजारा करना, मिट्टी से जुड़ी जिंदगी की ओर लौटना। लेकिन इस नई आत्मनिर्भर जिंदगी का अपना ही सुख था। चिड़िया पूरी तरह से अपनी नई दुनिया में मस्त हो गई। हर दिन आर्ट हिस्ट्री के नए नए कोर्स और किताबें पढ़ते हुए, नए नए लोगों से मिलते और नए घर का दायित्व निभाते हुए वह मॉम डैड को भूल सी गई। कम से कम नए जीवन में उसे कहीं भी उनका संदर्भ नहीं दिखा। एक बार मम्मी बहुत बीमार हो गई थी, उनका ऑपरेशन होना था, डैड का फ़ोन आया था, पर चिड़िया को बहुत पढ़ाई करनी थी। तब मम्मी ने हिंदुस्तान से मौसी को बुलवाया था अपनी देखभाल के लिए। मौसी ने दिन रात मम्मी की तीमारदारी में लगा दिया था, पर चिड़िया के रुख से वे बहुत खफा थी। वे मम्मी से कहती, तुम तो अपनी बेटी से डरती हो, कुछ कहती ही नहीं। मेरी बेटी इस तरह करे तो उसकी टांगे न तोड़ दूं। इतनी आज़ादी आखिर क्यों? कुछ मकसद भी तो होना चाहिए ना। मम्मी सुनती रहती और मौसी कहती जाती, दरअसल तुमको बच्चे पालना न आता नहीं। यहाँ आज़ादी के बोल बाले, उसकी चर्चा और नारों से इतना आतंकित हो जाते हो कि बच्चों को अनुशासित भी नहीं करते। तभी ये बच्चे ना हिंदुस्तानी रह पाते हैं ना अमरीकी।
मम्मी निरीह भाव से कहती, जवानी का जोश है, मेरी बात तो सुनती ही नहीं। मौसी को और भी शय मिल जाती। वो कौन सा जानवर होता है? हाँ, सर्पनी अपने अंडों को खुद ही खा जाती है ना। पर कभी सुना है ऐसा शिशु जो अपने पैदा करने वाले को खा डाले? ये कैसी बात कर रही हो तुम? चिड़िया भोली है, उम्र के साथ माँ बाप के दिल को समझने पहचानने लगेगी। और नहीं तो अपने उसी सहपाठी के साथ शादी कर ले जिसके साथ रह रही है, कम से कम तुम्हारी मुक्ति तो हो। उधर कई सालों तक चलने वाले अस्थाई रैन बसेरे में अब चिड़िया की सहपाठी से नोकझोंक होने लगी। तंगी की उस जिंदगी से चिड़िया तंग आने लगी थी। दोनों एक दूसरे से कुछ ऊबने से भी लगे। शादी की बात उठी तो सहपाठी बोला, I believe in commitment of hearts. शादी तो आदमी तब करे जबकि सामाजिक स्वीकृति कुछ मायने रखती हो। जल्दी उसके दिल की कमिटमेंट किसी और की हो गई। मौसी के बहुत समझाने पर मम्मी डैडी चिड़िया को छुट्टी मनाने के बहाने हिंदुस्तान ले गए। वहाँ उसे शादी लायक कई लड़के दिखाए गए। चिड़िया ने मम्मी से कहा, ये कैसा खिलवाड़ कर रहे हो तुम लोग? जिसे न जानती न बूझती उसके साथ जिंदगी बिताऊंगी। क्या बेवकूफ़ समझ रखा है तुमने मुझे? ये नहीं होने का। america लौटकर चिड़िया को नए सिरे से घोंसला खोजना था। अपनी छोटी सी तनख्वाह में कोठरी का किराया, खाना पीना और दूसरे खर्चे नहीं चला सकती थी। पहले सहपाठी के साथ सब कुछ शेयर करती थी, अकेले बूते मुश्किल था। दूसरे सहसा सहपाठी से अलग होकर उसने यह भी महसूस किया कि खामखा अपने आप को मॉम डैड के घर के वैभवपूर्ण माहौल से वंचित कर रही है। ऐसी हालत में तो उसकी महत्वाकांक्षा, उसका फिल्म बनाने का सपना कभी भी पूरा ना होगा। और चिड़िया अपना तिनका भर सामान लेकर मम्मी डैडी के घर आ गई। हमेशा की तरह मम्मी ने अपना सब कुछ उसके लिए बिछा दिया था। चिड़िया को बहुत दिनों बाद बहुत चैन और राहत मिली, लेकिन बहुत जल्द घर में तनाव शुरू हो गए। दरअसल चिड़िया वहाँ रहते हुए भी नहीं रह रही थी, बस रैन भर के बसेरे की ही तो बात थी। और अगर दिन में घर में होती भी तो अपना कमरा बंद किए पड़ी रहती। मम्मी से मिलने वाले आते, लाख मिन्नत करने पर मुश्किल से वह उन्हें हलो करने बाहर आती, फिर मिनट भर में वापस लौट कर किवाड़ बंद कर लेती। ज़्यादातर उसे खाने की भी भूख नहीं होती थी, शायद डाइटिंग के चक्कर में या फिर घर वालों से बचने का बहाना होता। मम्मी अब उसे घर रखने के बजाय घर से निकालने के चक्कर में थी। दिन रात एक ही सवाल, तू शादी क्यों नहीं करती? चिड़िया सोचती है वह मम्मी डैडी की अकेली संतान है, इस घर पर उसी का हक है, अगर वह यहीं रहती रहे तो गलत क्या है?
मौसी का दूसरा चक्कर लगा तो फिर मम्मी से कहने लगी, बहुत बिगाड़ा हुआ है तुमने लड़की को, तीस से तो ऊपर हो गई, शादी कब करेगी? चिड़िया बिगड़ उठती, आपकी आंखों में भला मैं क्यों खटकती हूँ? आखिर मेरा घर है, शादी करूँ या ना? जब तक चाहूँगी यहीं रहूँगी, आखिर मेरे माँ बाप हैं, आपको क्या? मौसी भी गुस्से से बोली, बड़े स्वार्थी बच्चे हैं आजकल के, माँ बाप अपने हक को तो खूब समझते हैं, पर उनके लिए कुछ करने का कोई भाव नहीं। बस जब मन आया चले आए, इस्तेमाल किया और फिर उड़ गए अपने ठिकानों को। कम से कम माँ बाप की खुशी के लिए शादी ही कर लो। आपके मम्मी बीच में बोल पड़ती हैं, रहने दो शीला, आखिर बच्ची है, इसके घर आने से रौनक आ जाती है, वरना ज़िंदगी में अब ज़्यादा है ही क्या। लेकिन उस रौनक के बीच में अंदर ही अंदर मम्मी को कुछ सालता रहता है। बत्तीस बरस की लड़की के घर लौटने पर वह खुश हों या रोएं, वो यह भी जानती है कि चिड़िया किसी भी पल उड़ने की फिराक में है। यह घर उसके लिए ऐसी सराय है जिसने उसे मुफ्त पनाह दी हुई है। क्या सच में मम्मी का इस्तेमाल किया जा रहा है? चिड़िया को तो सच में इस घर में किसी से कोई सरोकार नहीं। सुबह सुबह काम पर निकल जाती है और देर रात गए घर लौटती है। पता नहीं मौसी के कहने का बुरा मान गई या क्या। अब तो कोई दोस्त या रिश्तेदार के आने पर हेलो कहने अपने कमरे से नीचे तक नहीं उतरती। घर सच में सराय था। फिर मम्मी सोचती है, सारी उम्र तो उसने चिड़िया को कोई जिम्मेदारी नहीं दी, सिर्फ लाल प्यार दिया। अब भला वह जिम्मेदारी निभाने के काबिल कैसे हो? कभी दूसरों के लिए कुछ करने को कहा सिखाया नहीं, तब चिड़िया कैसे जाने? और उदास मन से मम्मी ने मान लिया कि कसूर उन्हीं का है। अब चिड़िया को दाना पानी की या आशियाने की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं थी। सारी सुख सुविधाएं मुहैया थीं। अगर इनकी एवज में मम्मी का उपदेश सुनना पड़ जाता तो वह कान में वॉकमैन के ईयर प्लग खोस कर पॉप संगीत सुनने लग जाती। अब वह फिर से फिल्म बनाने के सपने देखने लगी। नौकरी से अब कुछ पैसा बच रहा था, पर वह काफ़ी नहीं था। और फिर मम्मी डैडी का तो पैसा भी आखिर उनकी चिड़िया का ही है। उसने मम्मी से बोला, मैं फिल्म बनाना चाहती हूँ, पैसा लगाओगी? तो चिड़िया को अभी भी मम्मी डैडी के सहारे की ज़रूरत थी। क्या मम्मी की परवरिश ने ही इतना कमज़ोर बना दिया कि चिड़िया अधूरी सी फुदकन भर कर फिर से माँ के घोंसले में आ गिरी? क्या अभी उड़ना नहीं सीखा उसने? कभी सीख भी पाएगी? जब पर निकलने को हुए थे तभी क्या ठीक से उड़ने देना चाहिए था? कहाँ क्या गलत हो गया उनसे?
चिड़िया की बाहों से जैसे नए पंख निकलना चाहते हुए मम्मी ने कहा, तू जो चाहती है कर, बस एक बार अपने पैरों पर खड़ी हो जा। तेरे होने से घर में सब कुछ चहक उठता है, पर दूर पहाड़ों से, हवाओं से और बादलों से फिसल कर आती चहचहाट हट शायद कहीं ज़्यादा मीठी सुनाई पड़ती है। चिड़िया तो आकाश में उड़ती हुई ही सबसे ज़्यादा प्यारी और मोहक लगती है। चिड़िया अभी मम्मी की पूरी बात समझ भी नहीं पाई थी कि अचानक मम्मी को कुछ ध्यान हो आया और वे बोली, तेरे डैडी नाराज़ तो नहीं होंगे? कहते हैं उसे मन मांगा देकर बिगाड़ रही हो। चिड़िया कड़की, ठीक है, रख लो संभाल कर, चिता पर धरकर साथ ले जाना। जीते जी मुझे डिप्राइव करके सुख मिलता है तो लो, मैं भी तुम दोनों के मरने का इंतज़ार कर लूँगी। माँ बाप भी पता नहीं किस बात का बदला लेते रहते हैं। ट्रस्ट को पैसे दे देंगे, अपनी औलाद को नहीं। पैदा करने का मतलब तो नहीं कि सारी उम्र उन्हें दबोच कर कोख में ही रख लिया जाए। सहसा मम्मी ने देखा चिड़िया वहाँ नहीं थी, शायद रसोई की खिड़की से बाहर चली गई थी। मम्मी घबराकर बाहर की ओर दौड़ी। बाहर सिर्फ एक बड़ी सी चील आसमान को गिरफ्तार किए हुए थी। मम्मी बदहवास चिड़िया को खोजने लगी। चिड़िया कहीं नहीं थी। अचानक मम्मी को लगा उन्हें कुछ भ्रम सा हो रहा है, शायद चील वहाँ नहीं थी, या शायद चील चिड़िया को उगल दे। और आसमान पर आंखें टिकाए वे चिड़िया के लौटने का इंतज़ार करने लगे। धन्यवाद। यदि यह कहानी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें।